नमस्कार, आप मुझे देख रहे हैं MNS news live पर। देखते हैं आज की खास खबर। पत्रकार अर्णब गोस्वामी की गिरफ्तारी के मायने, अभिव्यक्ति की आजादी पर महाराष्ट्र सरकार का अंकुश, फांसीवादी कदम अघोषित आपातकाल का संकेत, उद्धव सरकार के खिलाफ पत्रकारों का आक्रोश, अर्णब की गिरफ्तारी पर पूरे देश में हल्ला बोल। निशान भाई, editor, Maharashtra news service. Republic TV के प्रधान संपादक अर्णब गोस्वामी को मुंबई पुलिस ने आत्महत्या के एक पुराने मामले में आज सुबह गिरफ्तार किया है। अर्णब की गिरफ्तारी को राजनेताओं ने, पत्रकारों ने और आमजनों ने महाराष्ट्र सरकार द्वारा मीडिया की स्वतंत्रता पर हमला और आपातकाल के दिनों की याद कराने वाला बताया है। पत्रकार अर्णब गोस्वामी पर हमला करना सत्ता के दुरुपयोग का एक उदाहरण है। हम सभी को भारत के लोकतंत्र पर इस हमले के खिलाफ खड़ा होना चाहिए। अभिव्यक्ति की आजादी पर कोई सरकार कैसे अंकुश लगा सकती है? मानते हैं कि अर्णब तीखे और तल्ख सवाल पूछते हैं, क्यों न पूछे, वह पत्रकार है, सवाल पूछना पत्रकार का हक है। यही तो अभिव्यक्ति की आजादी है। इसीलिए लोकतंत्र में पत्रकारिता का एक बड़ा महत्व है। यदि इसे ही दबाया गया, कुचला गया तो यह कैसा लोकतंत्र हुआ? हम देख रहे हैं कि पिछले कुछ दिनों से देश की मीडिया से इस तरह का ही बर्ताव किया जा रहा है। मध्य प्रदेश में भी कमलनाथ सरकार के दौरान एक मीडिया संस्थान पर कुछ इस तरह की कार्रवाई की गई थी। वहीं छत्तीसगढ़ की भूपेश बघेल सरकार में भी पत्रकारों पर हमले हो रहे हैं। उन्हें विज्ञापन रोककर आर्थिक रूप से कमजोर किया जा रहा है। यानी राज्यों की सरकारें पत्रकारिता की भाषा और परिभाषा ही बदलने पर आमदा है। वह चाहती है कि मीडिया संस्थान सरकार की गुलामी करे, जैसे सरकारें चाहती है वैसी ही मीडिया करे। निश्चित तौर पर उद्धव ठाकरे सरकार ने यह पूरा ड्रामा अर्णब को सबक सिखाने के लिए किया है। मुंबई पुलिस ने बड़े ही निर्मम तरीके से अर्णब गोस्वामी को गिरफ्तार किया, उसके परिवार को परेशान किया। पुलिस AK-47 लेकर उन्हें गिरफ्तार करने पहुंची थी, मानो वह बहुत बड़े आतंकवादी है। मुंबई पुलिस कमिश्नर परमजीत सिंह पर भी कार्रवाई होनी चाहिए। साथ ही सुप्रीम कोर्ट को भी इस बदले की कार्रवाई पर संज्ञान लेना चाहिए। बताया जा रहा है कि उनकी गिरफ्तारी की जानकारी उनकी पत्नी को नहीं थी। उनके साथ दो पुलिस अधिकारियों ने भी मारपीट की। उनके परिवार के सदस्यों को धक्का दिया गया और घर को 3 घंटे के लिए बंद कर दिया गया।
उनके बाएं हाथ पर खरोंच है और उनके हाथ पर मौजूदा चोट के चलते लगी पट्टी को हटाने की कोशिश भी की गई। बताया जा रहा है कि डिजाइनर अन्वय नाइक और उनकी मां कुमुद नाइक की कथित आत्महत्याओं के मामले में उकसाने के आरोप में आईपीसी की धारा 306 के तहत अर्नब को गिरफ्तार किया गया है। मई 2018 में आत्महत्या से पहले लिखे एक खत में अन्वय नाइक ने आरोप लगाया था कि अर्नब गोस्वामी ने रिपब्लिक नेटवर्क के स्टूडियो का इंटीरियर डिजाइन करवाने के बाद भुगतान नहीं किया था। गौरतलब है कि हाल ही के दिनों में अर्नब ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को निशाने पर लिया है। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर समेत कई केंद्रीय मंत्रियों ने गोस्वामी की हिरासत को अभिव्यक्ति की आजादी पर हमला बताया है। कोई असहमत हो सकता है, बहस कर सकता है और सवाल भी पूछ सकता है। हालांकि अर्नब गोस्वामी के कद के पत्रकारों को पुलिस पावर का दुरुपयोग करते हुए गिरफ्तार करना, क्योंकि वो सवाल पूछ रहे थे, ये ऐसी घटना है जिसकी हम सभी को निंदा करनी चाहिए। अर्नब गोस्वामी की गिरफ्तारी गंभीर रूप से निंदनीय, अनुचित और चिंताजनक है। 1975 की निर्दयी इमरजेंसी का विरोध करते हुए सबने प्रेस की स्वतंत्रता के लिए लड़ाई लड़ी थी। यह हमें उन आपातकालीन दिनों की याद दिलाता है जब मीडिया और प्रेस के साथ इस तरह से व्यवहार किया गया था। मेरा मानना है कि यह फांसीवाद कदम अघोषित आपातकाल का संकेत है। निश्चित तौर पर आज जो लोग अर्नब के समर्थन में खड़े नहीं हैं, वो फांसीवाद का समर्थन कर रहे हैं। हो सकता है आप उन्हें पसंद ना करते हो, हो सकता है आप उनसे सहमत भी ना हो, हो सकता है आप उनके अस्तित्व को तुच्छ समझते हो, लेकिन अगर आप चुप रहते हैं तो आप दमन का समर्थन करते हैं। अगर अगला नंबर आपका हुआ तो कौन बोलेगा? हम सभी को भारत के लोकतंत्र पर इस हमले के खिलाफ खड़ा होना। आज अर्नब, कल कोई और, परसों आपका भी नंबर आएगा। अगर आज एकजुट होकर इन निर्मम सत्ताधीशों के खिलाफ आवाज बुलंद नहीं की तो आगे आपको पालतू कुत्ता बना दिया जाएगा। कल कोई रिपोर्टर कैमरा लेकर निकलने से कतराएगा। अंगार उगलने वाली कलम की स्याही तारीफ की चाशनी में डुबोकर चापलूसी की गीत गाएंगे। अर्नब गोस्वामी से अनेकों असहमतियां होगी, होनी भी चाहिए, लेकिन आज किसी सत्ता ने सीधे लोकतंत्र के चौथे स्तंभ पर लात मारी है, जिसका प्रतिकार करना जरूरी है, वरना कल तुम्हारी हमारी सबकी दुर्दशा तय है। अब आप हमारे channel को ऐप पर भी देख सकते हैं। प्ले स्टोर में जाकर MNS Hindi लिखें और ऐप download करें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उन पर भी खबरें देख सकते हैं।
लिंक, ट्विटर, हाइक और इंस्टाग्राम पर भी आप हमारी खबरें देख सकते हैं। आप हमारे channel को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और इसे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिलहाल वक्त तो चला एक ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें देखने के लिए बने रहे MNS news live के साथ। नमस्कार।